अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken masala kaleji की रेसिपी, जो कि इंशाल्लाह आपको बहुत ही ज़बरदस्त लगने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑयल को हल्का सा गर्म कर लेंगे, उसमें कटे हुए प्याज ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई कर लेंगे, यहाँ तक कि इनका कलर बिल्कुल लाइट ब्राउन हो जाए। प्याज को हल्का सा सोते कर लेंगे। जैसे ही प्याज इस तरह से बिल्कुल लाइट ब्राउन हो जाएगा, हल्का सा सोते हो जाएगा, हम इसमें आधी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और एक मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर हम कुछ देर के लिए मीडियम फ्लेम पर बनाएंगे ताकि ये नरम हो जाएं। जैसे ही टमाटर नरम हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, इसमें थोड़ी सी दही ऐड कर देंगे। दही ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तकरीबन एक मिनट तक मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, हस्ब ज़ायका नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे, थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें ऐड करेंगे, थोड़ा सा ज़ीरा ऐड करेंगे, थोड़ी सी बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर देंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे रखेंगे ताकि इसमें से ऑयल निकल जाए। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मज़ीद ऐसी वीडियोज़ आप देख सकें। जैसे ही इसमें ऑयल निकलना शुरू हो जाएगा, हम इसमें कलेजी ऐड कर देंगे और इसे बिल्कुल सॉफ्टली अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। जैसे ही इसमें से ऑयल निकलना शुरू हो जाएगा, तकरीबन इसको पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक के रख देंगे। ढक्कन ओपन करने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया ऐड किया, हरी मिर्चें ऐड की है और थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है। इसकी वजह से इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी हो जाएगी और टेस्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त आएगा।